लो फ्रेंड्स, विल्कम टू डेजिस कुक्री, आज मैं आपके लिए कस्टर्ड कुल फेक रेस्पी लेकर आई हूँ, यहां देखिए उसके लिए मैंने सबसे पहले एक लिटर दूद लिया है, फुल क्रीम उसे मैंने रिड्यूस करके 750 मिली लिटर कर दिया है, और उसके ब दालने से क्या होता है, वो खुद भी उसे ठीकनेस देगा, दूज जब अच्छे से रिड्यूस हो जाए, तो उसमें उसे डाल देना है, उसके साथ उसमें चीनी भी हमें एड करना है, इलाइची पौडर, और थोड़ा हमने इसमें काजू और किसमिस को भी कटकर के डाला ह यह बहुत ही अच्छा कुलफी का घोल हमारा बनकर तैयार हो गया है, देखिए, परफेक्ट है, आप भी इसे जरूर घर पर ट्राइब करें, और मेरे चैनल डेजिस कुकडी को सबसे पहले सबस्क्राइब कर लें, और मेरी यह रेस्पी कैसी लगी आपको, वह आप में जर ता कर देखिए, मैंने ग्लास में डाला है, इसे थे इतना तक हमें थोड़ा सा मने उपर का लेवल छोड़ दिया, और फिर फ्रेज में रख दिया है, इसे दस से बारा घंटे के लिए, दस से बारा घंटे बाद देखिए, पूरी तरह से कुलफी जम गया, इसे नॉर्मल भूँआटर में चूड़ा है ताकि बहुत आज़ा उसके बाद इसे च्याकू लेकर किनारे से घर्ली को ख़रस्तना है उसके बाद ऊसे पलट देना है प्लेट में पलटेंगे तो देखिए कितना आसानी से हमारा कुलफी गलास से बाहर आ चाय गा देखी बहुत अच्छे तरीके से यह बाहर आ तासे से गार्णिश किया है दोस्तों तो मेरी यह कस्टर्ड कुल्फी की रेसिपी कैसी लगी आप हमें कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं